दोस्तों welcome है आपका आज के इस न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के यह वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि डॉलर इंक्रीज नहीं कर पा रहे हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना, सब कुछ आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कैसे आप जो डॉलर इंक्रीज कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आप मेरे चैनल का डैशबोर्ड देख लीजिए। यहाँ पर मैं जो है लास्ट ट्वेंटी एट डेज में तीन सौ चार डॉलर कंप्लीट कर चुका हूँ। ये लाइव आप देख सकते हो गाइज। तो आप भी मेरी तरह डॉलर इंक्रीज करना चाहते हो तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ किस तरीका से आपको वर्क करना है जिससे आप भी जो है मेरी तरह ही डॉलर इंक्रीज कर पाओगे। दोस्तों यूट्यूब स्टूडियो में तो आपने मेरा डॉलर देखा कि कितना डॉलर था, और कुछ लोग जो है अभी भी यूट्यूब स्टूडियो का देखने से सेटिस्फाई नहीं होंगे, तो उनके लिए जो है मैं आपको यहाँ पर एड टाइप भी दिखाने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, और आपको होना भी नहीं चाहिए क्योंकि यूट्यूब स्टूडियो में जो डॉलर होता है वो वहाँ पर एक्स्ट्रा होता है। यहाँ आप देख सकते हो तीन सौ चार डॉलर है, ये मानो मेरा यूट्यूब स्टूडियो है। चलिए यहाँ से जो मैं अपना एड टाइप ओपन करके दिखाता हूँ कि मेरा जो एड टाइप में कितना डॉलर ऐड है। तो गाइस यहाँ आप देख सकते हो एड टाइप हमारा ओपन हो चुका है और लास्ट ट्वेंटी एट डेज यहाँ पर सेलेक्ट है। लास्ट ट्वेंटी एट डेज में जो हमारा चार सौ तिरसठ डॉलर है। तो चार सौ तिरसठ का जब गाइस हम इसको जो है पैंतालीस परसेंट करते हैं, चार सौ तिरसठ माइनस पैंतालीस परसेंट करने पर जो हमारा बनता है दो सौ चौवन डॉलर बनता है। बट गाइज हमारा जो यूट्यूब स्टूडियो में दिखा रहा है तीन सौ चार डॉलर, यानी कि बाकी का जो डॉलर है वो एक्स्ट्रा है, वो जो है हमारा जो है नहीं मिलने वाला है। देखा गाइज आपने जो पचास डॉलर है हमारा समथिंग पचास डॉलर के आसपास जो हमें यूट्यूब स्टूडियो में एक्स्ट्रा दिखा रहा है। तो कोई आपको यूट्यूब स्टूडियो का डॉलर दिखाकर आपको पागल बना रहा है तो आपको उस पर बिलीव नहीं करना है, क्योंकि गाइज यूट्यूब स्टूडियो में जो हमेशा आपको एक्स्ट्रा डॉलर शो होता है यदि वो बंदा CPM work से डॉलर इंक्रीज कर रहा है तो। ये मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ किसी का भी डॉलर जो फिक्स नहीं मिलेगा। एट टाइम में जो आप देख रहे हो इसका जो पैंतालीस परसेंट कट करने के बाद जो मिलता है डॉलर वही सिर्फ आपकी एडसेंस अकाउंट में ऐड होता है और कोई भी डॉलर जो आपके एडसेंस अकाउंट में नहीं ऐड होगा। और गाइस आपको एक और चीज़ मैं बता दूं, ये जो डॉलर है एट टाइप में जो ऐड है कभी कभी तो इसमें से भी जो है डॉलर कट हो जाता है। इन लोगों को जो है CPM work करने का अभी ट्रिक नहीं पता है कि कैसे क्या सेटिंग्स करने होते हैं, तो आप इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन को चेक कर लीजिए, उसमें लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए, क्योंकि कंप्लीट वीडियो देखने के बाद ही आपको पता चलेगा कैसे क्या करना होता है। दोस्तों डेली बेसिस पर सर्वर वीपीएन पता करने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ आप देख सकते हो गाइस डेली बेसिस पर जो मैं यहाँ पर सर्वर और वीपीएन बताता रहता हूँ, कब कौन से सर्वर से आपको कब कौन से वीपीएन से आपको वर्क करना है। तो गाइस आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जिसने भी अभी तक जो है डिटेल वीडियो नहीं देखा है CPM work करने का वो देख लीजिए, क्योंकि मुझे इंस्टाग्राम पर आप अगर पूछते हो कि CPM work का ट्रिक बता दीजिए, एक पेड ट्रिक बता दीजिए, तो दोस्तों मैंने सब कुछ फ्री में बता रखा है यार। गाइस आप उस वीडियो को देखते क्यों नहीं हो, उसमें जो है मैंने स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बता रखा है, उस वीडियो को देखिए। आप भी मेरी तरह ऐसे ही डॉलर अर्न करना चाहते हो तो गाइस सबसे पहले तो आपको एक काम करना होगा, आपको अपने चैनल पर कैसे भी करके पर डे वीडियो डालना होगा। और जो आप पर डे वीडियो डालोगे उस पर अगर आपका हंड्रेड प्लस व्यूज आ रहा है तो आप भी मेरी तरह यहाँ ऐसे ही डॉलर इंक्रीज कर पाओगे। जी हाँ दोस्तों, कुछ लोग क्या करते हैं उनका दस पंद्रह व्यूज आता है और उसमें वो CPM work नाइन्टी परसेंट मैं चैनल चेक करता हूँ उनके चैनल पर व्यूज ही नहीं आ रहा होता और वीडियो नहीं डाल रहे होते हैं, पाँच पाँच छः छः दिन से उन्होंने वीडियो नहीं डाला होता है, लेकिन फिर भी CPM work करते हैं।
तो ऐसे में कहाँ से डॉलर इंक्रीज होगा यार। मैं अभी तक जो न जाने कितने मैं चैनल चेक किया हूँ, किसी का भी जो है अभी तक अच्छा ना ही तो व्यूज आ रहा है और ना ही किसी के चैनल पर जो है वीडियो डाला जा रहा है। तो ऐसे में आपका डॉलर इंक्रीज नहीं होगा, ये आप लिख कर रख लो। आप अगर डॉलर इंक्रीज करना चाहते हो तो आपको पर डे वीडियो डालना ही होगा और उस पर आपको 100 प्लस व्यूज कैसे भी करके लाना होगा। और जब आप CPM work कर रहे हो तो गाइज आपको ना तो कोई व्यूज बाय करना है, अगर व्यूज बाय करके आप CPM work कर रहे हो तो आपका चैनल बर्बाद हो सकता है। आपके चैनल पर अगर 100 जेन्युइन व्यूज आ रहे हैं, आप जो वीडियो डाल रहे हो लास्ट 24 आवर में आपका अगर जेन्युइन 100 व्यूज आ रहा है तो गाइज आप जो 100 डॉलर आराम से पर मंथ कंप्लीट कर सकते हो। चलिए मैं यहाँ से आपको जनवरी मंथ का दिखा देता हूँ कि जनवरी मंथ में मैं कितना जो डॉलर है इंक्रीज कर चुका हूँ। गाइस यहाँ आप देख सकते हो जनवरी मंथ मैंने सेलेक्ट कर लिया है। जनवरी मंथ में एक दिन मैंने वर्क किया था, 5 जनवरी को 114 डॉलर आया है। उसके बाद गाइस यहाँ मैंने 8 जनवरी को वर्क किया, 13 डॉलर आया। और उसके बाद यहाँ पर मैंने वर्क किया था गाइस यहाँ 12 जनवरी को 45 डॉलर आया है।
तो, तो ये सारा का सारा डॉलर जो है CPM work के मोबाइल मेथड से ही किया गया है। लेकिन दोस्तों कुछ लोग जो मानने को तैयार नहीं होते, जो फेक मानते हैं, उनको बिलीव ही नहीं होता है कि आप मोबाइल मेथड से इतना डॉलर कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मात्र जो तीन तीन चार चार आईडी से वर्क करता हूँ और इतना अच्छा डॉलर मुझे मिलता है।
तो सबसे पहले तो गाइस आप एक बात सुन लो, यदि आप CPM work डेली बेसिस पर करोगे तो आपके चैनल पर दिक्कत आएगा, कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, तो आपका एड स्टॉप कर दिया जाएगा या फिर गाइज आपका जो चैनल का जो एडसेंस अकाउंट है वो डिसेबल किया जा सकता है। आपको CPM work तो करना है बट गाइज आप जो है डेली बेसिस पर CPM work मत करिए। अगर आप डेली बेसिस पर करोगे तो आपके चैनल पर प्रॉब्लम आ सकता है। जैसे यदि आप मेरे तरीके को फॉलो करके वर्क करोगे तो यहाँ आप देख सकते हो इस प्रकार से आप भी डॉलर इंक्रीज कर पाओगे। यहाँ आप देख सकते हो गाइज rpm मेरा 16 डॉलर का है और cpm की बात करें तो गाइज यहाँ आप देख सकते हो सैंतीस डॉलर का, यानी कि rpm cpm मेरा मेंटेन है। rpm से दोगुना जो है मेरा cpm है, तो cpm आपका दोगुना होना चाहिए और rpm आपका डाउन होना चाहिए। दोस्तों कुछ लोगों का मानना है कि हम व्यूज बाय करके जो है CPM work कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, यदि आप व्यूज बाय करके CPM work करोगे तो आपके चैनल पर 100% एड स्टॉप का प्रॉब्लम या फिर आपका एडसेंस अकाउंट डिसेबल हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, CPM work करने के लिए आपका जेन्युइन व्यूज अगर 100 आ भी रहा है ना तो आप CPM work कर सकते हो। गाइस यहाँ आप देख सकते हो एक वीडियो में मैंने वर्क किया था, यहाँ आप देख सकते हो 2400 व्यूज है इस वीडियो में, और 2400 व्यूज होने के बाद यहाँ आप इसका डॉलर देखिएगा एक सौ उन्नीस डॉलर मैंने एक, एक वीडियो से ही लिया हूँ। तो यहाँ देख सकते हो 5 जनवरी को जो वर्क किया गया गाइस, यहाँ पर मैंने 5 जनवरी को वर्क किया था, 114 डॉलर इस वीडियो से मैंने लिया है। तो अगर मेरी तरह आप वर्क करते हो और मेरा ट्रिक फॉलो करते हो तो आप भी मेरी तरह ही डॉलर इंक्रीज कर पाओगे। लेकिन कुछ लोग जो मेरे को बोलते हैं ना कि हमारा डॉलर आपके सर्वर से नहीं बढ़ रहा है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो उनके चैनल पर जो दिक्कत होती है, सबसे पहले तो उनके चैनल पर मैं चेक करता हूं तो एपी के ऐड चलता है, यानी कि ऐप इंस्टॉल वाला ऐड उनके चैनल पर चल रहा होता है। आपको क्लियरली बता दे रहा हूं, यदि आपके चैनल पर जो एपी के ऐड यानी कि ऐप इंस्टॉल वाला ऐड चल रहा है तो गाइज आप जो अपने चैनल पर वर्क मत कीजिए, क्योंकि उससे डॉलर नहीं बनता है। और आप अपने चैनल पर इंस्टॉल के प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हो तो गाइज उसके लिए जो आपको क्या करना होगा मैं आपको मैं बता देता हूँ। पर डे तो आपको वीडियो डालना ही होगा। पर डे वीडियो डालने के साथ साथ गाइज आपको जो है वर्क बिल्कुल भी नहीं करना है। कम से कम 15 या 20 दिन के लिए आप वर्क बंद कर दीजिए। एपी के ऐड मेरे भी चैनल पर चल रहा था, ऑटोमेटिकली मेरा जो ठीक हुआ था, बट गाइज मैं जो वीडियो पर डे डालता रहा और मैंने एक भी दिन मिस नहीं किया। तो आपके चैनल पर भी एपिक का ऐड आ रहा है तो गाइज आपको डेली बेसिस पर वीडियो डालते रहना है। आपको ये नहीं देखना है कि जब मेरे चैनल पर ऐप इंस्टॉल का ऐड बंद हो जाएगा तभी मैं CPM work करूँगा और तभी मैं वीडियो डालूंगा। तो गाइज इसको सॉल्व करने के लिए आपको पर डे वीडियो डालना ही होगा, तभी आपका ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व होगा। यदि दोस्तों आज आप वर्क करना चाहते हो तो आज के लिए मैं आपको सर्वर वीपीएन बता देता हूं। तो गाइज आपको वीपीएन यूज करना है वीपीएन यूएसए। और गाइज वीपीएन यूएसए का जो सर्वर है आपको मैं बता देता हूं। गाइज सबसे पहला तो आपको यूनाइटेड किंगडम का गाइज यूनाइटेड किंगडम लंदन 4 एक सर्वर है और दूसरा जो है यूनाइटेड किंगडम लंदन 6। गाइज दो सर्वर तो आपको यूनाइटेड किंगडम के से वर्क करना है। ये नहीं कह रहा कि मैं आपको एक ही सर्वर से आप दबा के वर्क कर दीजिए। तो गाइज आपको यहाँ पर दो सर्वर बताया तो मैंने गाइज तीन तीन आईडी आप इनसे ट्राई कर सकते हो। और दूसरा गाइज आप एक प्रो सर्वर मैं आपको बताने वाला हूँ जिसे आप एड वॉच करके जो आप कनेक्ट कर सकते हो। तो गाइज वो है यूएसए चिकागो 4, इसको आप एड वॉच करके जो है इस सर्वर को कनेक्ट कर सकते हो। तो गाइज इस वीडियो में मैंने आपको तीन सर्वर बताए हैं, तीनों सर्वर से आप चाहें तो तीन तीन आईडी ट्राई कर सकते हो, यानी कि 9 आईडी से आप वर्क कर सकते हो। दोस्तों जिसका भी 100 व्यूज आ रहा है वो जो आराम से 10 क्लिक कर सकते हैं। 10 क्लिक का मतलब वो 5 आईडी से वर्क कर सकते हैं। और जिनका 200 प्लस व्यूज आ रहा है वो गाइस 10 आईडी यूज करके 20 के ऐड क्लिक कर सकते हैं। और 20 ऐड क्लिक करने पर आपका कम से कम 30 से 35 डॉलर आराम से बन जाएगा। जी हाँ दोस्तों, दो आईडी से मैं वर्क किया था 13 तारीख को, उसमें जो मुझे सिर्फ और सिर्फ कनाडा के सर्वर से मैं वर्क किया था और वहाँ पर जो मुझे दो आईडी से वर्क करने पर एक डॉलर आराम से मिल चुका है।